हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर सुमिता शर्मा है। मैं यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू में जॉब करती हूँ और ये वीडियो एडमिशन से रिलेटेड है। जो बच्चे क्लास ट्वेल्व के एग्जामिनेशंस दे रहे हैं और जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, ये वीडियो उनके लिए है। जो भी बच्चे क्लास ट्वेल्व पास आउट करके कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाहते हैं या यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू के मेन कैंपस या उसके ऑफ साइट कैंपसेस में एडमिशन लेना चाहते हैं, वो सब लोगों को common universities entrance test C U E T two thousand twenty three में अपीयर होना पड़ेगा, वो इम्तिहान देना पड़ेगा, एग्ज़ाम देना पड़ेगा। जो एडमिशन्स पहले क्लास ट्वेल्व के मेरिट के बेसिस पे होता था, अब वैसा प्रोसेस नहीं है। जो बच्चे C U E T common universities entrance test examination देंगे और उसमें जो भी पास होंगे, जो भी उनका मेरिट होगा एग्जामिनेशंस के बाद, उसके अकॉर्डिंग आपका एडमिशन वेरियस कॉलेजेस में होगा। अगर आप जम्मू यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस ऑप्ट करते हैं तो, अगर आप किसी दूसरी यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस ऑप्ट करते हैं तो वहाँ आपका एडमिशन होगा on the basis of the merit. But अगर आप यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू को ऑप्ट करते हैं तो आपका एडमिशन Jammu university में सिर्फ होगा through C U E T entrance test. आपके ट्वेल्थ क्लास के मेरिट के हिसाब से आपका एडमिशन नहीं होगा। तो प्लीज़ अपने दोस्तों को बताइए, अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं, आपकी फैमिली में कोई बच्चा है, आपके रिलेशंस में कोई है, आपके नेबरहुड में क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट्स हैं, because students are so busy, अभी उनके एग्जाम्स चल रहे हैं, मे बी उनको आ, पता नहीं है या वो मिस आउट कर दें ये इन्फॉर्मेशन। दो यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू न्यूज़पेपर में every week we are issuing a public notice. हम एक एक ना एक पब्लिक नोटिस इशू कर रहे हैं uh, हर न्यूज़पेपर में बच्चों के इंफॉर्मेशन के लिए, लेकिन फिर भी कुछ बच्चों ने इसको मिस किया है। तो प्लीज़ आप ये मैसेज स्प्रेड कीजिए। जो भी अंडर ग्रेजुएट के एडमिशन्स हैं वो सिर्फ सी यू ई टी के थ्रू होंगे और ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कंडक्ट करेगी। ये नेशनल लेवल का टेस्ट होगा। इसकी जो भी डिटेल्स हैं वो सारी एन टी ए पोर्टल पे अवेलेबल हैं। बच्चों से कहिए कि वो एन टी ए पोर्टल ओपन करें, सी यू ई टी का फॉर्म फिल करें। इसका लास्ट डेट थर्टियथ मार्च है। पोर्टल क्लोज हो जाएगा थर्टियथ मार्च को और इसका एग्जामिनेशन ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मे को है। So please prepare yourself and spread the word. कोई बच्चा रह ना जाए, कोई बच्चा छूट ना जाए शिक्षा के अधिकार से, उच्च शिक्षा के अधिकार से कोई बच्चा छूट ना जाए। Thank you.